दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि बैंकिंग से रिलेटेड सारी सर्विसेज आजकल ऑनलाइन हो गई हैं। मतलब कि अगर आपको किसी को पैसे भेजने हो या फिर किसी से पैसे रिसीव करने हो या ऑनलाइन कोई भी ट्रांजैक्शन करना हो, आप चाहें तो घर बैठे ऑनलाइन कर सकते हैं। बस आपको फ़ोन लेना है और फ़ोन में आप जो चाहे कर सकते हैं। मतलब कि यहाँ पास आपको पैसे भेजना हो तो भेज सकते हैं, पैसे रिसीव करना हो तो रिसीव कर सकते हैं। इसके अलावा भी और भी बहुत कुछ। पर जहाँ इनके इतने सारे बेनिफिट्स हैं, यहाँ पास इनके कुछ नुकसान भी हैं। मतलब कि अगर आप यहाँ पास ध्यान नहीं देते हैं ट्रांजैक्शन करते वक्त, तो हो सकता है कि आपको किसी को पैसे भेजने हो और गलती से आपने किसी और को पैसे भेज दिया, तो ऐसे में खतरा रहता है आपका पैसा वापस आएगा या नहीं। और यहाँ बहुत लोगों को पता भी नहीं रहता है कि अगर उन्होंने किसी अननोन को गलती से पैसे भेज दिए हों, मतलब कि उन्होंने पैसे ट्रांसफ़र करना था किसी और को और गलती से गलत Account Number टाइप होने के कारण, गलत फ़ोन नंबर या यू पी आई टाइप होने के कारण किसी और को पैसे ट्रांसफ़र हो गए हों, तो वो किस तरह से उस पैसे को वापस पा सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, और आपका स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपके साथ भी ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ है जहां पर आपने गलती से किसी और को पैसे भेज दिए हों, तो किस तरह से आप उस पैसे को वापस पा सकते हैं। चलिए करते हैं शुरुआत। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस पाते रहने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको हर पॉइंट क्लियर हो जाए और इस वीडियो का आप मैक्सिमम बेनिफिट ले पाएं। चलिए करते हैं शुरुआत और समझते हैं किस तरह से आप अपने पैसे को वापस पा सकते हैं अगर आपसे गलती से पैसा भेजा गया है तो। अगर online net banking, credit card या डेबिट कार्ड के जरिए आप पैसा ट्रांसफ़र कर रहे होंगे और आपका पैसा गलत अकाउंट में ट्रांसफ़र हो गया होगा, तो आप सबसे पहले कस्टमर केयर में कॉल लगाइएगा जल्दी से जल्दी और इसके बारे में आप कस्टमर केयर में बताइएगा। साथ ही जो आपका ट्रांजैक्शन डिटेल होगा, जैसे कि आपका जो स्क्रीनशॉट होगा ट्रांजैक्शन का, आप कस्टमर केयर में वो भी शेयर कर सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पास आपके फ़ोन में डेबिट का एक मैसेज भी आया होगा, आपको उस मैसेज को भी कस्टमर केयर में शेयर करना है और आपको इस कस्टमर केयर का नंबर बैंक के ऑफिशियल वेबसाइट से मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपने नेट बैंकिंग का यूज़ किया होगा या फिर डायरेक्ट आप बैंक में ट्रांसफ़र कर रहे होंगे, तो वहाँ पास आपका I F S C code लगता है। अगर आपने गलत I F S C code डाल दिया है और आपका पैसा डिडक्ट हो गया है आपके अकाउंट से, तो यहाँ पास आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। यहाँ पास सिंपली आपको चौबीस से अड़तालीस घंटे वेट करना पड़ेगा और इस केस में, मतलब कि गलत I F S C code डालने वाले केस में, आपका यहाँ पास पैसा चौबीस से अड़तालीस घंटे के अंदर आपके अकाउंट में ऑटोमेटिकली वापस आ जाता है। लेकिन अगर इसके बाद भी आपका पैसा वापस नहीं आया इस केस में बैंक जाकर संपर्क कर सकते हैं और बैंक के जो मैनेजर होंगे उनको आप एक रिटर्न कंप्लेन दे सकते हैं कि आपने गलत I F S C code डाला और आपका पैसा डिडक्ट हो गया है। फिर बैंक आपके इस कंप्लेंट पर कार्रवाई करेगी। और इसके अलावा दोस्तों अगर आपने बैंक का ट्रांसफर किया है लेकिन आपका Account Number गलत हो गया है, मतलब आपने Account Number को गलत टाइप कर दिया है या फिर गलत डाल दिया है, तो ऐसे में आपको बैंक के ब्रांच जाना पड़ेगा और वहां पर जाकर आपको रिटर्न कंप्लेंट देना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आपने दूसरे बैंक में ट्रांसफर कर दिया है, मतलब सपोज कीजिए कि आपका बैंक यहाँ पास है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और आपने यहाँ पास दूसरे बैंक मतलब कि H D F C bank में ट्रांसफर कर दिया है, तो यहाँ पास आपको H D F C bank में भी जाना पड़ेगा और वहाँ भी आपको कंप्लेन देना पड़ेगा। और अगर ऐसा कोई केस हुआ है तो यहाँ पास आपका कम से कम एक सप्ताह या अधिक से अधिक दो महीने तक का भी समय लग जाता है पैसे वापस आने में। पर अगर आपका यहाँ पास सेम बैंक है तो यहाँ पास आपका लगभग एक सप्ताह लगता है आपका पैसा वापस आने में। दोस्तों यहाँ पास ध्यान रहे, आपने पैसा किसी भी तरीके से भेजा हो, कंप्लेंट करते वक्त आपके पास सारे ही यहाँ पास डॉक्यूमेंट्स प्रूफ होने चाहिए, मतलब कि ट्रांजैक्शन से रिलेटेड सारी डिटेल्स आपके पास होने चाहिए। अगर आपके पास मैसेज है तो मैसेज का स्क्रीनशॉट लेकर आपको जेरोक्स देना है। उसके अलावा आपका यहाँ बैंक डिटेल्स लगेंगे। साथ ही साथ अगर आपने जिस भी अकाउंट में ट्रांसफर किया है उस अकाउंट का डिटेल भी लगेगा अगर आपके पास है तो, पर अगर नहीं है तो आप सिंपली उस मैसेज को यहाँ पास आप अपने कंप्लेंट के साथ जमा कर सकते हैं। दोस्तों अगर किसी के अकाउंट में पैसा चले जाने के बाद अगर वह कस्टमर या वह आदमी पैसा वापस करने से मना करता है तो ऐसी स्थिति में आप यहाँ पास कंप्लेन कर सकते हैं पुलिस स्टेशन में, आपका जो नियरेस्ट पुलिस स्टेशन होगा वहाँ जाके कंप्लेन कर सकते हैं, या इसके अलावा आप कोर्ट की मदद भी ले सकते हैं अपने पैसे को वापस पाने में। पर दोस्तों यहाँ ध्यान रहे कि जब भी आपका पैसा कटा हो आपके अकाउंट से, आपने थ्री वर्किंग डेज के अंदर बैंक जाना है और उसके बाद आपको कंप्लेंट दर्ज कराना है, क्योंकि यहाँ आप जितनी जल्दी बैंक से संपर्क करते हैं उतना ही चांसेस बढ़ता है कि आपका पैसा जल्दी वापस आ जाएगा। और यहाँ पास आप जितना ही ज़्यादा देरी करते हैं या फिर जितना ही ज़्यादा दिन लगाते हैं उतना ही चांसेस बढ़ता है, प्रोबेबिलिटी बढ़ता है कि आपका पैसा देरी से आए। तो दोस्तों ये थे कुछ तरीके जिनका उपयोग करके आप अपने पैसे को वापस पा सकते हैं। इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और ऐसे ही यूजफुल वीडियोस पाते रहने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।